नमस्कार, City Tehelka News देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ नवीन कुमार। और इस वक्त की ये बड़ी खबर हम आपको दिखा रहे हैं Panipat के गांव लाखू बुआना से, जहां आज Panipat का लाल नवदीप फिर Paralympic में दम दिखाएगा और पूरे गांव में जो है खुशी का माहौल है। एलईडी सामने लगाई गई है, पूरा गांव एक जगह पर एकजुट हुआ है। अब कुछ ही देर में जो है नवदीप जो है खेलेगा और गोल्ड मेडल की उम्मीद जो है नवदीप से लगाई जा रही है। तमाम जो ग्रामीण है वो यहाँ पर एकजुट हुए हैं। गांव के अलावा जो दूसरे गांव के लोग हैं, आसपास के जो ग्रामीण हैं वो यहाँ पर पहुंचे हुए हैं और कुछ ही देर में नवदीप जो है अब यहाँ पर खेलना शुरू होगा। वो तस्वीरें भी हम आपको दिखाएंगे। तमाम लोगों से अपील यही रहेगी कि इस खबर को जितना भी हो सके शेयर जरूर करें। Panipat के गांव बुआना लाखू से सीधी तस्वीरें देख रहे हैं, जहां पर आज फिर Panipat का लाल नवदीप जो है Paralympic में दम दिखाएगा और गोल्ड मेडल की उम्मीद जो है नवदीप से लगाई जा रही है। तमाम जो ग्रामीण है वो एकजुट हुए हैं, तमाम जो परिजन है वो यहाँ पर हैं। हालांकि एक दिन पहले ही जो है गांव में जो है तैयारी कर दी गई थी, पूजा पाठ जो है गांव में किया जा रहा था कि नवदीप जो है गोल्ड मेडल जो है भारत के लिए, देश के लिए लेकर आएगा। तमाम जो लोग हैं आप देख सकते हैं कि बड़ी एलईडी यहाँ पर लगाई गई है और जो तमाम जो ग्रामीण है वो यहाँ पर एकजुट है। आसपास के गाँव के लोग भी यहाँ पर पहुँचे हुए हैं। जो है पूरा गाँव जो है एलईडी पर जो है टकटकी लगाए हुए है और कुछ ही देर में जो है अब नवदीप जो है अब कुछ ही देर में जो है मैच जो है स्टार्ट हो जाएगा। जो कोच हैं नवदीप के, उनसे बातचीत करेंगे। सर, सबसे पहले तो अपना नाम बताइए।
मैं सुरेंद्र मलिक लाखू बोना से, और नवदीप हमारे गांव का बड़ा मेहनती
हाँ जी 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 जी
रहा है और ये हमारे गांव के लिए सौभाग्य है कि जो आज हमारा पैरा ओलंपिक में लेकर अभी उसके बाइट हैं, अभी वो भाला भगाया है और वो 4th number पर चल रहा है और हमें उम्मीद है कि गांव के लिए वो बिल्कुल और देश के लिए मेडल लेकर आएगा।
जी जी जी। आसपास के जो गांव के लोग हैं वो भी यहाँ पहुंचे। हालांकि तैयारी जो है कल से ही शुरू कर दी गई थी, पूजा पाठ किए जा रहे थे। क्या लगता है, क्योंकि अभी हाल में है जो नीरज चोपड़ा देश के लिए खेले थे, मेडल लेके आए थे, गोल्ड मेडल लेके आए थे, और अब नवदीप आज दम दिखा रहा है, उम्मीद लगाई जा रही है गोल्ड मेडल लेके आएंगे। किस तरह का माहौल है गाँव में?
गांव में बहुत खुशी का माहौल है। गांव के जितने भी गंवांड हैं, पुठर है, बांध है, सैमड़ी है, सभी गांव के जो आसपास के प्लेयर हैं सभी यहाँ इकट्ठा हुए हुए हैं और उम्मीद से उम्मीद है कि नीरज चोपड़ा के जरिए हमारा नवदीप भी गोल्ड लेकर आएगा।
यदि इसके संघर्ष पर नवदीप के परिचय डाले तो थोड़ा सा इसके संघर्ष के बारे में बताइए, किस तरह का संघर्ष कर इस मुकाम तक आज नीरज चोपड़ा पहुंचे।
ये बड़ा, इसके पिताजी बड़े जुझारू रूप से हैं, इसके पास पहलवान जी हैं, उनका सपना था कि मैं भी मेडल लेकर आऊँ, परंतु वो नहीं लेकर पाए। उसने अपने बेटे को लोन लेकर ठीक है, बैंकों से लोन लेकर आज पैरा ओलंपिक तक पहुँचा है। और आप देख रहे हो आज सारा गांव और पूरा आसपास के गवांड यहाँ के इकट्ठे हुए हैं और सभी को आशा है कि वो गांव के लिए और देश के लिए मेडल लेकर आएगा।
कब से नवदीप जो है खेल रहे हैं और आज उम्मीद लगाई जा रही है, हालांकि देश के लिए पहले भी गोल्ड मेडल, पहले भी मेडल लेकर आ चुके हैं नवदीप।
नवदीप जी कई 4-5 साल से मतलब हमारे javelin throw की ट्रेनिंग कर रहे हैं और अब भी जो इन्हें क्वालिफाई किया है, पहले भी हमारे देश के गांव के लिए और देश के लिए मेडल लेकर आया है और आज हम उसी का नतीजा है कि आज वो पैरा ओलंपिक में पहुंचे हैं।
तो नवदीप के कोच थे तो जी
नहीं, कोच नहीं मैं नवदीप का कोच नहीं, मैं गाँव का बॉक्सिंग का कोच हूँ।
बॉक्सिंग कोच हैं, सॉरी। और अब देखिए लगातार जो है आसपास के जो गांव के जो लोग हैं वो भी यहां पर लगातार पहुंचते नजर आ रहे हैं और गांव में खुशी का माहौल है। लगातार उम्मीद जताई जा रही है कि नवदीप जो है आज देश के लिए गोल्ड मेडल लेकर आएगा। तमाम जो ग्रामीण है वो यहाँ पर एकजुट हुए हैं, स्क्रीन सामने लगाई गई है और लोगों की टकटकी है अब स्क्रीन पर कि कब जो है नवदीप खेले और देश के लिए गोल्ड मेडल लेकर आए। देखिए खुशी का माहौल गांव में है, बुजुर्ग हो, महिलाएं हो, बच्चे हो, तमाम यहां पर पहुंचे हुए हैं। और यदि गांव बुआना लाखू की बात करें तो इसी के साथ साथ जो दूसरे गांव के जो लोग हैं वो भी यहां पर पहुंचना शुरू हो चुके हैं और कुछ ही देर में अब नवदीप जो है वो खेलना शुरू होंगे, जो जिसकी सीधी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं गाँव बुआना लाखू से।
नॉलेज है तो
तो तमाम जो दर्शक हैं जो जुड़े हैं उनसे यही अपील रहेगी कि खबर को साथ के साथ शेयर जरूर करते रहें। जो नवदीप के जो परिजन हैं उनसे भी बातचीत करेंगे। देखिए पूरे गांव में जो है खुशी का माहौल जरूर बना हुआ है और उम्मीद यही की जा रही है कि आज नवदीप गांव के लिए नहीं पूरे देश के लिए खेल रहे हैं। और कि नवदीप जो है गांव के लिए नहीं पूरे देश के लिए आज खेल रहा है और नवदीप पर जो है गर्व किया जा रहा है कि नवदीप इस मुकाम तक पहुंचा और आज नवदीप के लिए जो है
Trying to bring the ball back here. KL Rahul. Obviously
पूरा गांव यहां पर एकजुट है। आसपास के जो गांव के लोग हैं वो भी यहां पर
people recognise his great strength is that through the offside, square of the offside, so they're trying to cramp him, bring the ball back onto the flat.
पहुंच रहे हैं।
Bowling that beautiful outswing in the previous over as well, and it looked to me as though the shine side was again in position over that outswing. Yeah, that just shows the beauty of bowling. A good line.
कुछ युवा साथी भी यहाँ पर हैं, उनसे भी बातचीत करने की कोशिश करेंगे। थोड़ा सा ये बताइए, नवदीप आज देश के लिए खेल रहा है, किस तरह का माहौल गांव में है?
बिल्कुल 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 गोल्ड आएगा। देखिए खुशी का माहौल है और गोल्ड पक्का है हमारा। नवदीप के लिए बहुत बहुत खुश शुभकामनाएं और परिवार के लिए भी।
गांव के साथ साथ दूसरे गांव के लोग भी यहाँ पर पहुंचे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, सारे आसपास के जो भी गांव हैं साथ साथ हैं और सारे इकट्ठे हुए हैं। पूरे गांव में पूरा माहौल है, खुशी का माहौल है। गोल्ड आएगा बिल्कुल, एलईडी लगी हुई है और गोल्ड आएगा।
एलईडी लगा, देखिए एलईडी लगी है, गोल्ड जरूर आएगा, ऐसी उम्मीद जो है आज नवदीप से की जा रही है। तमाम लोग हैं और युवा साथी उनसे बातचीत करेंगे। सर क्या कुछ कहना चाहेंगे, नवदीप आज देश के लिए खेल रहा है, गोल्ड मेडल की उम्मीद की जा रही है, क्या क्या लगता है आपको?
हमें पूरी पूरी उम्मीद है कि वो गोल्ड जीत कर आएँ और अपने गांव का और अपने देश का नाम रोशन करेंगे, ऐसी हमें पूरी उम्मीद है। और जैसे कि वो पहले भी वर्ल्ड चैंपियन रह चुके हैं इस चीज़ में, तो बहुत ज़्यादा जोश है गांव में, आप देख सकते हैं क्या माहौल है और हमें उससे बहुत उम्मीदें हैं, गोल्ड वो लेकर आएगा।
गांव में किस तरह का माहौल है? दूसरे गांव से भी लोग पहुंचे हैं और लगातार तैयारियां की जा रही थी।
जी
पूजा पाठ कल से ही गांव गांव घर घर जो है गांव में शुरू कर दिया गया था। नवदीप के परिजन लगातार पूजा पाठ कर रहे थे। ऐसा पता लग रहा है कि अब गांव के दूसरे गांव के लोग भी जो है यही उम्मीद कर रहे हैं। लगातार जो है उम्मीदें जताई जा रही है कि आज गोल्ड पक्का है देश के लिए।
बिल्कुल, देखो तैयारियां तो पिछले कई महीनों से चल रही है, बट अभी कुछ 10-15 दिन से तैयारियां बहुत तेज़ हो गई थी। तो आप देख सकते हो कि कितने इंसान यहाँ आए हुए हैं और दूसरे गांव से भी आए हैं। हम जैसे इसराना से आए हैं, HDFC bank से, तो हमारे भी बहुत ज़्यादा उम्मीद है। जैसे उनका अकाउंट हमारे पास है तो हम पर्सनली उनके पिताजी को भी जानते हैं, तो हम अभी इंजॉय कर रहे हैं गेम, उसके बाद गोल्ड की पूरी उम्मीद है।
तो देखिए उम्मीद पूरी है। एलईडी के साथ साथ मोबाइलों पर भी जो है नवदीप के जो गेम है उसको देखा जा रहा है। Paralympic में आज देश के लिए जो है नवदीप खेल रहे हैं। तो क्या कुछ कहना चाहेंगे आज?
101% गोल्ड लेके आएंगे आज, नवदीप लेके आएगा गोल्ड।
गोल्ड की उम्मीद है। महिला देखिए लगातार जो है ग्रामीण जो है यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं, क्या कुछ बताना चाहेंगे? नवदीप आज देश के लिए खेल रहा है Paralympic में, किस तरह की उम्मीदें हैं
डेफिनेटली गोल्ड आएगा।
चाहेंगे?
वही है कि गोल्ड आएगा सर, देश को तीसरा गोल्ड मिलेगा javelin throw में, एथलेटिक्स में, और तीनों हरियाणा से ही होंगे सर।
तो देखिए लगातार उम्मीदें यही जताई जा रही हैं कि आज नवदीप जो है गोल्ड मेडल लेकर आएंगे देश के लिए। महिलाएं भी हैं, उनसे भी बातचीत जरूर करेंगे, क्योंकि लगातार आसपास के जो ग्रामीण क्षेत्र की जो महिलाएं हैं वो भी अब गांव में पहुंचना शुरू हो चुकी है और एलईडी जो है गांव में लगाई गई है और कुछ ही देर में अब जो है मैच शुरू हो जाएगा। जी क्या कुछ कहना चाहेंगे, आज नवदीप देश के लिए खेल रहा है, क्या कहना चाहेंगे?
हम तो बहुत खुशी हो रहे हैं, पर हमने कुछ दिखता नहीं रहा इसमें, आता नहीं रहा।
अभी कुछ थोड़ी देर में शुरू हो जाएगा।
सर हो जाएगा। हाँ, बहुत खुशी, हम इंतजार कर रहे हैं किस टाइम हमारा लड़का आवेगा, देखेंगे कि खुशी मनाएंगे, नाचेंगे गावेंगे, भारत का नाम रोशन करेगा। ये उम्मीद रख रहे हैं हम तो, पूरी पूरी उम्मीद है।
आज देश के लिए खेल रहा है नवदीप, क्या कहना चाहेंगे, गांव में किस तरह का माहौल?
गांव को बहुत खुशी हो रही है। हम कई दिन से इंतजार कर रहे थे, हमारा बच्चा देश के लिए खेल रहा, हमारे देश का नाम ऊंचा करेगा। इंतजार है पर परेशान हो रहे हैं, दिखाई नहीं दे रहा है अभी। ठीक है।
ये बताइए किस तरह के परिवार से निकल के गया है, किस तरह का परिवार रहा है, किस तरह अब नवदीप इस मुकाम पे पहुंचा है?
परिवार बढ़िया था, ठीक था, अपना खेलता खेलता बच्चा अपने करे काम सही, ठीक बढ़िया खेल रहा है, अपना अपने गांव का अपने देश का नाम रोशन कर रहा है। जीत का हमारी यही उम्मीद है।
ये बताइए, पूजा पाठ लगातार किया जा रहा था गांव में, परिवार भी लगातार जो है पूजा पाठ, कल ये बताया जा रहा है कि नवदीप की मां ने कल से ही व्रत रखा था।
हाँ, रखा था। बहुत बहुत खुशी है, हमने कति इंतजार में बैठे हैं बहुत दिन तक, बहुत मेहनत करी, सवेरे वक्त उठ कर जाया करता, बहुत बहुत।
आपके सामने होंगे नवदीप।
मैंने बहुत खुशी होगी, मैं नोनों हाथ कूद दूंगी, मेरा पोता जीत के आएगा, गोल्ड मेडल लाएगा, पहले भी ले चुका है, भी लाएगा, बहुत बड़ी नाम लाएगा मेरा पोता।
देश का नाम रोशन
रोशन करेगा, देश का नाम, पूरे गांव का नाम, पूरे भारत का नाम करेगा रोशन मेरा पोता।
पूरा गांव एक जगह बैठकर जो है देख रहा है नवदीप।
हाँ, देख रहा है, हमने बहुत खुशी हो रही है, पूरे गांव मिलजुल कर बैठे हम खुशी खुशी से।
गांव में खुशी का माहौल है, आज दूसरों से भी महिलाएं आई हैं।
हाँ, दूसरे गांव से भी आई हैं और पूरे गांव के इकट्ठे हो रहे हैं, पुरुष भी लोग आए, आदमी भी और जनानी भी। ठीक।
क्या नाम है?
सरोज।
देखिए, नवदीप की दादी थी सरोज, उन्होंने कहा कि पूरे गांव में खुशी का माहौल है। और अब लगातार देखिए,
With a wide half volley.
Short wide cut it out the point.
कुछ ग्रामीण हैं जो है अपने मोबाइल पर ही मैच देखते नजर आ रहे हैं।
हाँ, फॉल हो गया।
क्या सर कहना चाहेंगे, आज नवदीप देश के लिए खेल रहा है, गोल्ड मेडल लाने की पूरी उम्मीद है?
पूरी उम्मीद है गोल्ड मेडल लाने भाई, बहुत मेहनत करा था छोरा, बहुत ज़्यादा बचपन से ही खेला में बहुत शौक था इसने, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहा है और पूरा गांव इसके साथ है।
किस तरह का माहौल, क्योंकि लगातार जो है परिजन भी लगातार ये बताया जा रहा है कल से ही पूजा पाठ में लगे हुए हैं। नवदीप की जो माता जी हैं उन्होंने व्रत किया हुआ है क्योंकि आज देश के लिए खेल रहा है, पूरी उम्मीद जताई जा रही है कि गोल्ड मेडल पक्का है।
हाँ, गोल्ड मेडल पक्का है, पूरा गांव, पूरे गांव में वो हो रहा है, पूरा गांव इसकी कामना कर रहा है कि गोल्ड मेडल आवे, क्योंकि बहुत मेहनत कर रहा है, बहुत ज़्यादा, शुरू से लेकर कर लग गरीब परिवार था, फिर भी बहुत मेहनत कर रहा है बच्चा।
कितना संघर्ष किया है नवदीप ने, थोड़ा सा बताएं दर्शकों को कि कितने संघर्ष के बाद नवदीप इस मुकाम तक।
नवदीप ना हम ग्राउंड में देखने लगे थे, बच्चा सा जब से संघर्ष कर रहा है। पहले कुश्ती में था, बहुत बढ़िया खेला था कुश्ती में, फिर इसका थोड़ी चोट लग गई थी, फिर इसने इस गेम में आया, फिर इसमें भी बहुत मेहनत कर रहा है। सुबह 4 बजे ग्राउंड में जा लिया था, हम ग्राउंड में जा रहे थे तब सुबह 4 बजे ग्राउंड में पाया करता यो, प्रैक्टिस करता। बहुत मेहनत करी है शुरू से लेकर ना, और इसके आपा ने बहुत साथ दिया इसका बहुत।
किसान परिवार से है,
हाँ, किसान परिवार से है, खेती बाड़ी कर रहे हैं।
देखिए किसान परिवार से है और मेहनत की है। सुबह 4 बजे ग्राउंड में जो है नवदीप पहुंच जाते थे। लगातार जो है ग्रामीण मोबाइलों पर भी नवदीप को लगातार देख रहे हैं। सर क्या कुछ कहना चाहेंगे नवदीप के बारे में?
पक्का आएगा, गोल्ड आएगा। नवदीप ने काफ़ी मेहनत की है, गांव का नाम रोशन करेगा, देश का नाम रोशन करेगा, पक्का गोल्ड आएगा,
देश का नाम रोशन करेंगे सर।
हाँ, देश का
गांव का भी और देश का भी नाम।
गांव गांव तो ऑटोमेटिक आ जाएगा, देश का हो गया तो गांव तो उसके अंदर ऑटोमेटिक आ जाएगा।
एक्टिविटी सर बात करें, किस तरह की एक्टिविटी रहती थी नवदीप की?
नवदीप काफ़ी मेहनती था और अपने काम को कभी हल्के में नहीं लेते थे और अपने काम के प्रति काफ़ी एक्टिव रहते थे। और आज उनको मौका मिला है कि वो देश के लिए अपनी जी जान से गोल्ड लेके आएंगे।
पूरा गांव एक जगह इकट्ठा हुआ है,
पूरा गांव एक जगह इकट्ठा हुआ है और काफ़ी दुआएं चल रही है कि भाई बाहर से भी काफ़ी लोग आए हुए हैं और काफ़ी खुशी का माहौल है।
बाहर से भी लोग आ रहे हैं,
कम से कम आएगा नवदीप तो जीत की तैयारी कर रखी है।
जीत की तैयारी कर रहे हैं। तो देखिए जीत की तैयारी है और पूरा गांव। तो देखिए एक और साथ के साथ आपको बता दें कि अभी कुछ दिन पहले ही खंडरा निवासी नीरज चोपड़ा जो है गोल्ड मेडल लेकर आए थे, वहां पर एलईडी लगाई थी, पूरा प्रशासनिक अमला वहां पर पहुंचा था, लेकिन गांव में एक एलईडी जरूर लगाई गई है, जिस पर तकनीकी जो खराबी के कारण जो है बताया जा रहा है कि इस पर मैच नहीं शो हो पा रहा। और प्रशासनिक अधिकारियों की तरफ से भी देखिए मैच अब शुरू हो चुका है और अब स्क्रीन पर देख रहे हैं, अब कुछ ही देर में जो है नवदीप जो है आपको दिखेंगे स्क्रीन पर और तमाम जो ग्रामीण है उनको देख सकते हैं, चेहरे पर खुशी है। लगातार जो है ग्रामीण दुआ कर रहे हैं कि अब नवदीप आएगा, देश के लिए खेलेगा और गोल्ड मेडल जो है देश के लिए लेकर आएगा। तमाम तस्वीरें देख रहे हैं आप गांव लाखू बुआना से, जहां आज देश का लाल नवदीप फिर Paralympic में दम दिखाएगा और देश के लिए गोल्ड मेडल लेकर आएगा। यह उम्मीदें जो है नवदीप से की जा रही है। तमाम जो तस्वीरें हैं वो हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं। तमाम लोगों से अपील यही रहेगी कि खबर को साथ के साथ शेयर भी जरूर करें ताकि तमाम लोगों तक ये पहुंच सके, क्योंकि लगातार आप तस्वीरें देख रहे हैं कि अब कुछ ही देर में जो है नवदीप जो है खेलेंगे। हालांकि प्रशासन अधिकारी है यहाँ पर, हालांकि अभी तक कोई नहीं पहुंचा है। बातचीत करेंगे एक हमारे साथी हमारे साथ। सर, क्या कुछ कहना चाहेंगे, नवदीप देश के लिए खेल रहा है,
देखिए, बहुत अच्छी बात है, आज इंडिया का लड़का, Panipat का लड़का, एक छोटे से गांव का लड़का आज टोक्यो में ओलंपिक में खेलने गया। देखिए, प्रशासन ने कहीं ना कहीं लापरवाही यहाँ पर सामने आई है, क्योंकि एक तरफ बात करें Panipat का ही नीरज चोपड़ा था, वो भी गोल्ड लेकर आए हैं, गोल्ड बॉय हैं। जिस समय उनका मैच चल रहा था गाँव में पूरी व्यवस्था थी, प्रशासनिक सभी अधिकारी वहाँ पर पहुँचे थे, एक बड़ी एलईडी लगाई गई थी, व्यवस्था पूरी जो है वहाँ पर करवाई गई थी। लेकिन यहाँ पर देखें तो ना तो अभी तक कोई प्रशासनिक अधिकारी यहाँ पर नहीं पहुंचे।
यहाँ कहीं ना कहीं व्यवस्थाओं की
गांव द्वारा एक छोटे से जो है प्लॉट में ऐसी व्यवस्था की गई है मैच देखने। कहीं ना कहीं प्रशासन की देखिए लापरवाही साफ तौर पर, क्योंकि ये भी टोक्यो में ओलंपिक गेम ही खेलने गया लड़का, कहीं ना कहीं प्रशासन को जो है दोनों को बराबर का सम्मान देना चाहिए था। यही कारण है कि प्रशासन का सहयोग कहीं ना कहीं ग्रामीण लेवल पर बिल्कुल कहीं ना कहीं साफ तौर पर देखी जा सकती है भेदभाव की दृष्टि।
कहीं ना कहीं भेदभाव की दृष्टि। अब क्या लगता है, आज देश के लिए खेल रहे हैं नवदीप और गोल्ड मेडल की उम्मीद लगातार की जा रही है और प्रशासन यहाँ पर नहीं पहुंचा, कोई प्रशासनिक अधिकारी यहाँ पर नहीं दिखाई, क्या लगता है इससे?
देखिए, तमाम लोग जो यहाँ पर दर्शक जो है मैच देख रहे हैं, पूरा इंडिया आज नवदीप को देख रहा है, कहीं ना कहीं सभी की उम्मीदें जो है नवदीप पर टिकी हुई है कि नवदीप जो है देश के लिए गोल्ड लेके आया। उसी उम्मीद के साथ जो है पूरी व्यवस्थाएं यहाँ पर नहीं मिल पाई। जो जैसे लोग आप देख सकते हो गलियों में खड़े हैं, व्यवस्था नहीं है बैठने, कहीं ना कहीं ऐसे मामलों में प्रशासन को जो है हर परिवार का सहयोग करना चाहिए ताकि और भी जो है खिलाड़ी आगे देश के लिए बढ़ सकें।
लगता है कई दिन पहले लगातार तैयारियां की जा रही थी और प्रशासनिक अधिकारियों को भी इसमें भाग लेना चाहिए था, अधिकारियों को तैयारियों को जायजा भी लेना चाहिए था पहले से।
बिल्कुल देखिए, बिल्कुल लेना चाहिए। देखिए, अभी फिलहाल नीरज चोपड़ा ने
देखिए सामने एक बार तस्वीरें दिखाए जाएंगे, नवदीप जो है स्क्रीन पर है।
Very good high jumper for Joe here, that's for sure.
प्रशासन पर कहीं ना कहीं सवाल जरूर उठे हैं। कुछ और ग्रामीण हैं, उनसे बातचीत। सर, क्या कुछ कहना चाहेंगे, आज नवदीप जो है देश के लिए खेल रहा है,
सर नवदीप देश के लिए गेम गोल्ड मेडल के लिए गए हुए हैं और हमारा जो गांव बुआना लाखों गांव है Panipat डिस्ट्रिक्ट में, शुरू से ही खेलों में रुचि रख रहा है, लेकिन यहाँ प्रशासन का बिल्कुल भी ध्यान नहीं है इस गांव की तरफ, क्योंकि जब से गांव के अंदर अच्छे अच्छे प्लेयर हुए हैं, हर गेम के अंदर हुए हैं, आज भी हम देख रहे हैं तो कहीं हमारे पास गांव के अंदर को स्पोर्ट के लिए प्रशासन अपना चुप बैठा है अपनी जगह पर, कहीं इस तरफ ध्यान नहीं दे रहे बुआना लाखों की तरफ। अगर यहाँ ध्यान दिया जाए तो हम इतने मेडल ले दें कि इंडिया के नाम ही रोशन हो जाएगा।
पूरा देश आज नवदीप को देख रहा है और यदि गांव की बात करें तो प्रशासनिक अधिकारी तब अभी तक यहाँ पर कोई प्रशासनिक अधिकारी नहीं दिखे। क्या लगता है इस तरीके से, क्या कहना चाहिए?
इससे ये कहना चाहते हैं, अगर हमारे को प्रशासन की ओर ज़्यादा सुविधा मिले तो हमारे बच्चे और आगे तक जा पाएँ। अब नवदीप निकला है, उसके साथ और भी निकलेंगे और नवदीप के लिए हम आस लगाए बैठे हैं कि इंडिया के लिए गोल्ड मेडल लेके आएगा।
लगातार तैयारी के गांव में की जा रही थी कि आज नवदीप जो है देश के लिए खेलेंगे। लगता है कहीं ना कहीं प्रशासन को इसको देखना चाहिए था, स्थिति का जायजा लेना चाहिए था, तैयारियां किस तरह की तैयारियां उसको प्रशासन इसमें कहीं ना कहीं लगता है आपको?
हाँ सर, ये जैसे तैयारियाँ हो रही थी तो प्रशासन का भी थोड़ा अपनी तरफ से अनुभव होना चाहिए था कि उसको अच्छी तरह से और तैयारी करी जाए ताकि हम दूसरा मेडल भी जीत सकें। गोल्ड मेडल के लिए हमारे बच्चे जहाँ जी जान लगा रहे हैं, लेकिन उनकी तरफ विशेषकर ध्यान नहीं दिया जा रहा, क्योंकि ग्रामीण के अंदर थोड़ा और ज़्यादा ध्यान दिया जाए तो मेरे हिसाब से गोल्ड मेडल इंडिया के काफ़ी इकट्ठे कर देंगे।
देखिए, प्रशासन, Panipat प्रशासन पर कहीं ना कहीं सवाल जरूर उठाया जा रहा है और पूरा पूरा देश जो है आज नवदीप को देख रहा है। लेकिन गांव की यदि बात करें तो पूरा गांव एक जगह इकट्ठा हुआ है, स्क्रीन लगाई गई है, लेकिन ग्रामीणों से बातचीत की गई तो की तरफ से यहाँ कोई नहीं पहुंचा है, जिस पर सवाल जरूर खड़े किए गए हैं। सर, क्या कुछ कहना चाहेंगे, हमारे साथी हैं, सर क्या बताना चाहेंगे, आज पूरा देश जो है नवदीप को देख रहा है, लेकिन प्रशासन की ओर से किस तरह की व्यवस्था का यहाँ जायजा नहीं लिया गया, सवाल भी उठाए जा रहे हैं।
देखिए नवीन, बात एक इस तरह की की गई थी, बड़ी स्क्रीन भी खुद लगाने के लिए जो प्रशासन पहुंचा था। आज यहाँ पर अभी आपके सामने 2 मिनट पहले ही यहाँ स्क्रीन लगी है, क्यों, क्या कारण है, क्यों, क्या माना गया कि भाई ये एक खेल नहीं है बल्कि ज़्यादा इनका मनोबल बढ़ाना चाहिए। यहाँ प्रशासन अभी तक नहीं पहुँचा, कोई भी एक आला अधिकारी भी ये कह दे कि यहाँ स्क्रीन लगाने के लिए हम पहुँचे हैं या कोई भी व्यवस्था करने के नहीं, क्या कारण?
लगता है प्रशासन को एक दिन पहले ही तैयारियों का जायजा लेना चाहिए था, तैयारियां व्यवस्था देखनी चाहिए थी।
हाँ, बहुत कुछ है देखने लायक, बहुत कुछ है। अब आप देख सकते हैं कि ये 300 गज तक का प्लॉट है कि यहाँ व्यवस्था की जा सकती है नहीं। लोग बाहर खड़े होकर भी देख रहे हैं, पर यहाँ कोई व्यवस्था हमें लगी नहीं कि इस तरह की जो प्रशासन द्वारा की गई हो। एक छोटे से प्लॉट में जितना फैमिली की हैसियत थी उसके हिसाब से उन्होंने अपने व्यवस्था की है। वही देखना वाली बात तो ये है कि नवीन जी, कि जहाँ खेल है तो उसे खेल की भावना से ही लेना चाहिए, ना नहीं एक Paralympic ओलंपिक अलग अलग हिस्से नहीं करने चाहिए।
लगता है ये तैयारी भी खुद ग्रामीणों द्वारा और परिजनों द्वारा ही की गई है।
हाँ नवीन, मैं पहले बता चुका हूँ आपको कि ये तैयारी जो है उनके खुद के घर की की हुई है और मैच भी अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, अभी 2 मिनट पहले ही स्टार्ट कर पाए हैं ये, क्योंकि इनके पास ना तो इन्हें इतना नॉलेज नहीं था, तो कुछ भी नहीं पता था तो इस बारे में, तो थोड़ी देर पहले इन्होंने सब्सक्रिप्शन किया, उसके बाद ये अपना मैच टीवी पर देख पा रहे हैं।
जितेंद्र जी, प्रशासन पर सवाल खड़े किए जा रहे हैं कहीं ना कहीं, क्योंकि आज देश के लिए नवदीप खेल रहा है और प्रशासनिक अधिकारियों की तरफ से यहाँ कोई नहीं पहुंचा, स्थिति का जायजा नहीं लिया गया। व्यवस्था आप देख सकते हैं, छोटी सी जगह है और छोटी सी जगह में भीड़ भाड़ की जगह है, कुछ महिलाएं हैं बाहर खड़ी होकर जो है नवदीप को देख रही है। क्या लगता है आपको?
देखिए, बिल्कुल जिस तरीके से प्रशासन जो है यहाँ पर मौन रहा है, मैं बता दूं कि हम लोगों ने नीरज चोपड़ा का भी इवेंट हमने किया था, उसमें देखा था कि प्रशासन किस तरीके से था, लेकिन यहाँ पर पैरा ओलंपिक में जिस तरीके से नवदीप ने भी आज हमारा मान बढ़ाया, उसको लेकर प्रशासन की तैयारियां होनी चाहिए थी। हमने देखा कि मैच चल रहा है, क्रिकेट का मैच चल रहा है, तो इसको लेकर प्रशासन को कहीं ना कहीं तैयारियां करनी चाहिए थी और इसमें बहुत बड़ी चूक प्रशासन की है जिसने इस तरीके का कृत्य किया है।
एक दिन पहले यदि अब आपकी बात पर जाते हैं, नीरज चोपड़ा भी जीत कर आए थे गोल्ड मेडल। एक दिन पहले ही तैयारी की गई थी, पूरा प्रशासनिक अमला वहां पर पहुंचा था, कई दिन पहले ही तैयारी की गई, एलईडी गांव में लगाई गई थी, व्यवस्था की गई थी, Panipat उपायुक्त तो खुद वहां उस दिन पहुंचे थे मैच वाले दिन। और आज इस तरह का क्या लगता है, स्थिति को किस तरह से
देखिए, बिल्कुल इस स्थिति में जो है पूरा प्रशासन जिम्मेदार है, क्योंकि देखिए ओलंपिक टोक्यो में ही है, ये भी पैरा ओलंपिक है और मैं ये इस इवेंट को जो है उससे भी बड़ा इवेंट मानता हूं कि इस तरीके से लोग बाग वो बच्चे जो इस तरीके से जा रहे हैं और ये बुआना लाखू का एक छोटा सा बच्चा, इसको लेकर प्रशासन को जो है तैयारियां करनी थी, लेकिन प्रशासन मौन है, प्रशासन का कोई पता नहीं है, ग्रामीण बेचारे अपने लेवल पर देख रहे हैं। तो कहीं इस तरीके से जिस तरीके से अनादर किया गया, ये अपने आप खेलों के महत्व को घटाता है और इसका जवाब कहीं ना कहीं प्रशासन को जरूर देना पड़ेगा।
लगातार मीडिया में भी लगातार दिखाया जा रहा था कि आज नवदीप जो है देश के लिए खेलेगा। कहीं ना कहीं प्रशासन को एक दिन पहले आ जाना चाहिए था, पर तैयारियों का जायजा लेना चाहिए कि किस तरह की तैयारी है, क्योंकि अभी कुछ ही देर में जो है नवदीप अभी हालांकि खेलना शुरू कर दिया है, दूसरे गांव से भी लोग जो यहाँ पर पहुंच रहे हैं। और जगह की यदि बात करें तो एक छोटी सी जगह है, ग्रामीण बाहर खड़े हैं, महिलाएं बाहर खड़ी है, जिस तरह की व्यवस्था यहाँ पर देखी जा रही है।
बिल्कुल बिल्कुल, ये इस मामले को लेकर कहीं ना कहीं प्रशासन से चूक हुई है और मैं सीधी सी बात कहूंगा कि जिस तरीके से मीडिया ने दिखाया, देखिए ग्रामीण है, उनको लग रहा था कि कहीं ना कहीं हम मैच देखेंगे, तो इसको लेकर प्रशासन को तैयारियां करनी चाहिए थी। हरियाणा गवर्नमेंट ने 6 करोड़ रुपए का इनाम रखा है गोल्ड मेडल, टोक्यो के अंदर आप अगर गोल्ड मेडल लाते हैं, जैसे ही नीरज चोपड़ा को दिया गया था वैसे ही javelin throw के जो सोनीपत के जो जीत के आए हैं उनको 6 करोड़ दिए गए, तो गेम में कोई अंतर नहीं है। लेकिन कहीं ना कहीं जिस तरीके से प्रशासन का मुख दर्शक बन जाना, लोगों के साथ साथ उनको तैयारियां करनी चाहिए थी, व्यवस्था करनी चाहिए थी, तो ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ी चूक है और इसको इस बात का प्रशासन को जवाब जरूर देना पड़ेगा।
तो देखिए, Panipat प्रशासन पर कहीं ना कहीं सवाल जरूर खड़े किए गए हैं। सहयोगी से एक बार कहूंगा कि बाहर की तस्वीरें भी दिखाएं, क्योंकि अभी नवदीप जो है खेलना नवदीप ने शुरू कर दिया है। और व्यवस्था की बात करें तो आप देख सकते हैं कि एक छोटा सा जो ये प्लॉट है इसमें व्यवस्था की गई है, ग्रामीणों के द्वारा जो है ये तैयारी की गई है। हालांकि प्रशासन की ओर से अभी तक कोई प्रशासनिक अधिकारी यहाँ पर नहीं पहुंचा है, लेकिन आप तस्वीरें देख सकते हैं कि किस तरह की व्यवस्था यहाँ पर बनी हुई है। कुछ महिलाएं अंदर बैठी है तो कुछ महिलाएं जो है बाहर खड़ी होकर नवदीप को देख रही हैं। कुछ और ग्रामीण हैं, उनसे भी बातचीत करेंगे। तो देखिए अब कुछ ही देर में नवदीप जो है वो खेलना शुरू करेंगे, वो तस्वीरें भी हम आपको दिखाएंगे। तमाम दर्शकों से अपील यही रहेगी कि इस खबर को साथ के साथ शेयर भी जरूर करें ताकि तमाम लोगों तक ये खबर पहुंच सके। हालांकि 3 राउंड अभी तक हो चुके हैं, वो भी तस्वीरें हम आपको लगातार दिखाएंगे। तब तक इस खबर को साथ के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करते रहे ताकि तमाम लोगों तक ये खबर पहुंच सके। सहयोगी धर्मवीर सहरावत के साथ मैं नवीन कुमार, City Tehelka news, Bawana Lakhu.